हेलो एवरीवन, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वो स्टूडेंट्स जिन्होंने ncweb में एडमिशन लिया है उनको orientation day के लिए कॉलेज में कब बुलाया जाएगा एंड कब तक आपके पास Mail आएगा classes के लिए। तो अगर आपने भी ncweb में फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लेने के लिए अप्लाई किया है किसी भी कॉलेज में, तो आपके मन में भी एक डाउट ज़रूर आ रहा होगा कि आपका orientation day kab Hoga, orientation day में क्या-क्या होता है एंड orientation day के लिए आपको कब बुलाया जाएगा, Mail कब तक आएगा। काफ़ी स्टूडेंट्स होंगे जो कि चेक भी कर रहे होंगे लगातार Mail बॉक्स में कि Mail आया है कॉलेज की तरफ से या नहीं। तो आइए वही डिस्कस कर लेते हैं। बिफोर स्टार्टिंग, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आने वाली हर वीडियो के अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे एंड जैसे ही आपकी क्लास स्टार्ट हो हम आपको सबसे पहले इन्फॉर्म कर सकें। तो इसके लिए आप वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के पास एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखिए, अगर हम बात करें ncweb के एडमिशन की, तो एडमिशन अभी चले गए हैं, अभी एडमिशन ख़त्म नहीं हुए हैं एंड एडमिशन अक्टूबर के फर्स्ट वीक तक चलेंगे, जैसा कि आप सभी को पता है। तो ncweb की classes एक साथ स्टार्ट होती है, ऐसा नहीं होता कि जिन स्टूडेंट्स ने फर्स्ट कट ऑफ में एडमिशन ले लिया उनकी classes पहले स्टार्ट हो गई एंड जो फिफ्थ कट ऑफ में एडमिशन लेंगे उनकी classes बाद में स्टार्ट हो, ऐसा नहीं होता। Classes एक साथ स्टार्ट होती है, ठीक है। अब आपकी जो classes है वो तभी स्टार्ट होगी जब सबके एडमिशन कंप्लीट हो जाएंगे, फिफ्थ कट ऑफ तक एडमिशन कंप्लीट हो जाएंगे, सीट्स फुल हो जाएगी। उसके बाद फिर जितने भी स्टूडेंट्स होंगे ncweb के, जिन्होंने जिस भी कॉलेज में एडमिशन लिया होगा उनकी classes भी स्टार्ट होगी, ठीक है। अब classes जो स्टार्ट होती है उससे पहले orientation day होता है। orientation day के लिए आपके पास एक Mail आता है कॉलेज के तरफ से, या तो Mail आ सकता है या मैसेज आ सकता है या व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जा सकता है। तो वो हर कॉलेज में अलग-अलग सिस्टम होता है स्टूडेंट्स को इन्फॉर्मेशन देने का, ठीक है। तो यह आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको Mail के थ्रू इन्फॉर्मेशन देंगे या मैसेज के थ्रू या व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू, ठीक है। तो ये तो आपको आगे पता चलेगा। अब orientation day जो होता है उसमें आपको बताया जाता है कि आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने होंगे एंड आपके टोटल कितने सब्जेक्ट होंगे, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, आपको कौन पढ़ाएगा, टीचर्स कौन होंगे। अब मतलब कि एक तरीके से आपको इंट्रोडक्शन दिया जाता है कि आपके आने वाले जो साल होंगे first year, second year, third year, वो आपको कैसे मैनेज करना है, क्या क्या आपको पढ़ना है, ये सब बताया जाता है orientation day में, ठीक है। अब orientation day जो है वो भी अटेंड करना ज़रूरी होता है, तो ऑफ कोर्स आपके पास मैसेज आ जाएगा कॉलेज की तरफ से जब भी orientation day होगा। अब क्योंकि अभी एडमिशन चली गई है तो orientation day के लिए Mail आने में अभी टाइम लगेगा। आप मानकर चलिए क्योंकि एडमिशन जो है वो अक्टूबर के फर्स्ट वीक तक चलेंगे, तो अक्टूबर के सेकंड वीक तक या मैक्सिमम टू मैक्सिमम नवंबर तक आपके पास Mail आ जाएगा ओरिएंटेशन के लिए, ठीक है। ये कॉलेज के ऊपर भी डिपेंड करता है, कुछ कॉलेजेस होते हैं जिसमें काफ़ी जल्दी orientation day हो जाता है, कुछ कॉलेजेस में टाइम लगता है, ठीक है। तो वो आपके कॉलेज के ऊपर भी डिपेंड करता है कहीं ना कहीं। बट आपको क्या करना है, आपको वेट करना है अभी अक्टूबर के सेकंड वीक तक एंड अक्टूबर के लास्ट तक, ठीक है। नवंबर तक अगर आपके पास कॉलेज की तरफ से कोई Mail नहीं आता है बाई चांस, क्योंकि कई बार होता है कुछ बच्चों के पास Mail नहीं जा पाता किसी ना किसी इशू की वजह से, या कई बच्चे होते हैं जो लापरवाही करते हैं, वो Mail चेक नहीं करते एंड उनको पता ही नहीं चलता orientation day के बारे में, तो आप अपने कॉलेज में जाकर भी पता कर सकते हैं कि कब आपका orientation day होगा, ठीक है। तो फ़िलहाल तो कोई ऑफिशियल डेट नहीं आई है, क्योंकि orientation day जो है वो हर कॉलेज में अलग अलग टाइम पर होता है। ऐसा नहीं है कि हर कॉलेज में सेम टाइम पर होगा, कुछ कॉलेजेस में जल्दी भी हो सकता है, कुछ में लेट भी हो सकता है, ठीक है। तो हर कॉलेज का अलग सिस्टम होता है, ये मैं दोबारा कहना चाहूँगी। तो अभी तक कोई ऑफिशियल डेट ncweb की तरफ से नहीं आई है, क्योंकि कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कब ओरिएंटेशन रखेंगे, ठीक है। मैं बस आपको यही कहना चाहूँगी कि आप नवंबर तक का या अक्टूबर के एंड तक का वेट कीजिए, आपको पता चल जाएगा अक्टूबर के एंड तक कि आपका ओरिएंटेशन कब होगा, ठीक है। तब तक आप वीडियो को अपने दो दोस्तों के पास भी शेयर करें ताकि उनको ये जानकारी मिल सके एंड चैनल को सब्सक्राइब करें आगे के अपडेट्स के लिए। Thank you very much.